Hello friends, welcome to A twenty four knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे GSECL Gujarat State Electricity Corporation Limited की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के online form fill up process के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये वैकेंसी है ये आपके विद्युत सहायक पोस्ट के लिए means junior engineer and plant attendant post के लिए इनवाइट की गई है। अगर आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको इससे रिलेटेड जानकारी मिल जाएगी jobrasta डॉट कॉम पर। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट भी कर सकते हैं और अगर आप एलिजिबल हैं तो आप इसमें अप्लाई भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर बात करेंगे इस वैकेंसी के बारे में और इसकी फॉर्म फिलअप प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली जो भी अपडेट्स होंगी वो आपको लगातार मिल सकेंगी। तो फ्रेंड्स, अगर आप जूनियर इंजीनियर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो बीई बीटेक आपके पास रिलेवेंट डिसिप्लिन में आपके पास होना चाहिए। और अगर आप अप्लाई कर रहे हैं यहाँ पर प्लांट अटेंडेंट पोस्ट के लिए तो आपके पास यहाँ पर डिप्लोमा होना चाहिए। साथ में फ्रेंड्स, यहाँ पर क्योंकि ये वैकेंसी है आपके गुजरात स्टेट की, तो जो गुजराती लैंग्वेज है वो मैंडेटरी है, उसकी नॉलेज आपको होना ज़रूरी है। और इसके अलावा भी और पोस्ट भी यहाँ पर निकाली गई हैं, जैसे इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक है, कंपनी सेक्रेटरी है, जूनियर प्रोग्रामर है, और आप इन पोस्ट के लिए एप्लीकेबल हैं तो आप इनके लिए भी अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हैं। अब यहाँ पर बात करेंगे इसके फॉर्म फिलअप प्रोसेस के बारे में। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर देखिए ऑप्शन मिलता है रजिस्टर कैंडिडेट का और एक मिलता है न्यू यूजर का। तो अगर आप न्यू यूजर हैं तो आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपको यहाँ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, आपको यहाँ पर इसे डिक्लेयर करना है और डिक्लेयर करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ से कंटिन्यू करना होगा। कंटिन्यू करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने यहाँ पर आएगा ऑप्शन मोबाइल नंबर का। तो मोबाइल नंबर आप यहाँ फिल करेंगे, सेंड ओटीपी करेंगे, आपके मोबाइल नंबर पर जो ओटीपी आएगी वो डालकर आपको वेरीफाई करना होगा। उसके बाद ही आप आगे की जो प्रोसेस है वो कर पाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको पोस्ट सेलेक्ट करनी है। इनमें से आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, जो भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उसको आप सेलेक्ट करेंगे। आपकी जो भी मेल आईडी है वो आपको यहाँ फिल करनी होगी। आपको यहाँ पर एक पासवर्ड बनाना होगा। पासवर्ड कैसा बनाएंगे तो पासवर्ड फ्रेंड्स आपको अल्फा न्यूमेरिकल बनाना है, मतलब उसमें अल्फाबेट्स भी हो और उसमें न्यूमेरिकल वैल्यू भी हो। पासवर्ड को आप यहाँ कंफर्म करेंगे। इसके बाद सिक्योरिटी क्वेश्चन आप कोई भी यहाँ पर चूज कर सकते हैं। इसके बाद उस सिक्योरिटी क्वेश्चन का आपको आंसर देना है। यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये वेरिफिकेशन कोड है ये आपको फिल करने के बाद यहाँ से आपको सबमिट करना होगा रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पर हो जाएगा और जो आपको यूज़र आईडी यहाँ पर मिली है वो यूज़र आईडी और जो पासवर्ड आपने बनाया है ये डालकर आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस को पढ़ना है और उसके बाद आप इस कंटिन्यू टैब पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो ये फॉर्म है ये स्टार्ट हो जाएगा। सबसे पहले आपको आपका जो नाम है, आपका जो फर्स्ट नेम है वो आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। ये एंटर करने के बाद आपको यहाँ पर फादर या फिर जो हस्बैंड नेम है वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। और इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो सरनेम है वो आपको एंटर करना होगा।
तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप चाहें तो अपने फादर का या हस्बैंड का पूरा नाम आप देना चाहें तो दे सकते हैं, बाकी शॉर्ट में आप नाम की एंट्री कर देंगे क्योंकि फादर और हस्बैंड का जो पूरा नाम है और मदर नेम है वो आपको नीचे वाले इस सेक्शन में भी फिल करना होगा। तो पूरा नाम अपने फादर या हस्बैंड का आप यहाँ पर फिल कर देंगे और शॉर्ट में जो फर्स्ट नेम है वो आप यहाँ पर फादर या हस्बैंड का यहाँ पर फिल कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर डोमिसाइल अगर आपका गुजरात का है तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं। आपकी कैटेगरी इनमें से जो भी है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका जेंडर आपको सेलेक्ट करना है और अगर आप गुजरात के निवासी नहीं है तो सिर्फ यहाँ पर जनरल आएगा। अभी ध्यान रखेंगे, अगर आपने गुजराती आपको नॉलेज है गुजराती की, गुजराती बोलने लिखने पढ़ने की, तो ही आप इसमें एप्लीकेबल होंगे। इसके बाद कोई भी एक आईडी प्रूफ आप इनमें से सेलेक्ट कर सकते हैं, उस आईडी प्रूफ का नंबर आपको देना होगा। और यहाँ पर फ्रेंड्स अगर आपने बोट अप्रेंटिसशिप GSECL में किए हुई है तो आप यस कर सकते हैं और अपना अप्रेंटिसशिप रजिस्ट्रेशन नंबर प्रोवाइड कर सकते हैं, नहीं तो आप इसमें नो कर देंगे। अगर आप एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में रजिस्टर हैं तो आप यस कर सकते हैं और अपने एक्सचेंज रजिस्ट्रेशन नंबर को आप यहाँ प्रोवाइड करेंगे, नहीं है रजिस्टर तो आप नो कर सकते हैं। मैरिटल स्टेटस आपका क्या है वो आपको बताना है, नेशनलिटी आपको सेलेक्ट करनी होगी। अगर आप एम्प्लॉय हैं GUVNL में या उसकी सब्सिडरीज में तो आप यस या नो कर सकते हैं। रिटायर्ड एम्प्लॉय हैं तो आप यस या नो कर सकते हैं। एक्स आर्म्ड फोर्स पर्सनल है तो यस या नो कर सकते हैं। पीएच कैंडिडेट है तो आपको यहाँ पर पीएस टाइप और पीएच परसेंटेज देनी होगी, नहीं तो आप इसमें भी नो करेंगे। आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप इस कैलेंडर के माध्यम से सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका एज क्राइटेरिया यहाँ पर आ जाएगा 25/8/2021 को। आपका पूरा एड्रेस क्या है, जो भी एड्रेस आप लिखते हैं अपने एड्रेस में वो आप यहाँ पर फिल करेंगे। ये है आपका परमानेंट एड्रेस। इसमें आपको आपका स्टेट चूज करना है, आपका डिस्ट्रिक्ट, आपका सिटी, टाउन, आपका जो पिन कोड है वो सब आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर आता है आपके कॉरेस्पॉन्डेंस, मतलब प्रेजेंट का एड्रेस। अगर आपका प्रेजेंट और परमानेंट सेम है तो आप सेम पर क्लिक कर सकते हैं, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री कर सकते हैं और उसके बाद आप सेव एंड कंटिन्यू कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स क्वालिफिकेशन में सबसे पहले एसएससी की जानकारी आपको यहाँ फिल करनी होगी। तो आपको यहाँ पर देना है आपके इंस्टीट्यूशन या स्कूल का नाम, आपके यहाँ पर बोर्ड का नाम। इसके बाद आपका ईयर ऑफ पासिंग क्या है, तो आपका जो भी ईयर ऑफ पासिंग है, जब भी आपने इसको पास आउट किया है वो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर आपकी जो परसेंटेज है वो आपको फिल करनी होगी। ऐसे ही एचएससी आपने किया है या डिप्लोमा किया है वो आप सेलेक्ट करेंगे। सेम आपके स्कूल का नाम और इसके बाद अपनी बोर्ड या यूनिवर्सिटी, इसके बाद आपका पासिंग ईयर, आपका परसेंटेज आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। तो आपके अकॉर्डिंग जो भी जानकारी आप यहाँ पर फिल करना चाहें वो आप यहाँ पर कर सकते हैं। ये फ्रेंड्स यहाँ पर फिल करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपके ग्रेजुएशन का। तो यहाँ पर आपकी जो बीई बीटेक आपने क्या किया हुआ है वो आपको देना है, आपके इंस्टीट्यूट का नाम देना है, इसके बाद आपके यहाँ पर बोर्ड का या यूनिवर्सिटी का नाम देना है, आपका ईयर ऑफ पासिंग क्या है, आपने इसको कब पास किया है वो आपको यहाँ सेलेक्ट करना है। ग्रेड सिस्टम था, परसेंटेज था, सीजीपीए था, आप सेलेक्ट कर सकते हैं। पासिंग क्लास आपका क्या है, आपका डिवीजन ग्रेड कितनी परसेंटेज आपकी है वो आपको बताना होगा। और यहाँ पर फ्रेंड्स आप इक्विवेलेंट में आपके जो फॉर्मेट आपको दिया गया है इसमें आप अपनी परसेंटेज की एंट्री कर सकते हैं। इसके अलावा आप चाहें तो यहाँ पर डिवीजन भी दे सकते हैं, पर परसेंटेज ऑब्टेन का ऑप्शन यहाँ दिया गया है कि आपने कितनी परसेंटेज दी है।
और क्योंकि यहाँ पर अगर आपका सीजीपीए को सिस्टम है तो वो उसके कितने इक्विवेलेंट है उसकी जानकारी आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप इसे डिक्लेयर करेंगे और उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू कर देंगे। इसके बाद अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है तो आप दे सकते हैं, क्योंकि कोई एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है तो आपको डायरेक्टली प्रोसीड करना है। और इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर अपलोड करना है फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर। तो ब्राउज पर आप क्लिक करेंगे, फाइल को सेलेक्ट करके अपलोड कर देंगे। फोटो यहाँ पर अपलोड होने के बाद आप सेव एंड नेक्स्ट करेंगे और इसके बाद आपको सिग्नेचर अपलोड करना है। फोटो साइन अपलोड करने के बाद फ्रेंड्स आपको सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। और इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर जो आपका प्रीव्यू है वो चेक कर सकते हैं। अगर आपको लगता है किसी सेक्शन में गलती है तो आपको यहाँ पर एक एडिट का ऑप्शन भी मिल जाता है। और अगर फ्रेंड्स आपको लगता है कोई भी गलती नहीं है तो आप यहाँ से यहाँ से जो डिटेल्स हैं इनको डिक्लेयर करेंगे और उसके बाद सबमिट एंड प्रोसीड करेंगे पेमेंट करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो पेमेंट है वो आपको ऑनलाइन करना है, तो आप यहाँ पर ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपके सामने पेमेंट गेटवे ओपन होगा। आप चाहें तो डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग, इन दो ऑप्शन का ही यूज करें। भीम यूपीआई से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। बाकी कोशिश कीजिए तो आप नेट बैंकिंग से यूज करें या फिर आप डेबिट या क्रेडिट कार्ड यूज करें। एक बार में ही आपका पेमेंट वेरीफाई हो जाएगा। कार्ड डिटेल्स को यहाँ फिल करने के बाद, पे नाउ करने के बाद आपका जैसे पेमेंट वेरीफाई होता है, आप अपना जो फाइनल प्रिंट आउट है वो निकालकर अपने पास रख पाएंगे फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने आपको सारी प्रोसेस बता दी है कैसे आप यहाँ पर गुजरात का GSECL Vidyut Sahayak recruitment 2021 का ऑनलाइन फॉर्म फिल कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। और यहाँ पर फ्रेंड्स जो भी जानकारी मैंने आपको वीडियो में बताई है ये आपको मिल जाएगी jobrasta डॉट कॉम पर, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आपको हमारी जानकारी पसंद आई है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। और बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.